Welcome to Achieve It with JoJo. इस वीडियो में हम N C E R T class 12th mathematics की exercise 9.1 की इंट्रोडक्शन देखेंगे, जो कि पूरी की पूरी बेस्ड है differential equations, और कुछ बहुत अच्छे अच्छे से एग्जाम्पल्स भी देखेंगे जिससे कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो अब ये जो differential equations है इसमें हम बेसिकली क्या क्या पढ़ने वाले हैं। सी मतलब इस वीडियो में हम इसकी डेफिनेशंस, जो दो तरह की डेफिनेशंस है वो डिस्कस करेंगे, types of differential equations discuss करेंगे। ठीक है, ये बहुत आसान चीज़ है, जब मैं बताऊंगी आपको पता चल जाएगा। order, degree differential equations की, ये जो जिस पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बेस्ड होते हैं। ठीक है, और थोड़ी सी समरी, ये सारी की सारी चीज़ों का छोटी सी समरी जो मैंने खुद से बनाई है, ठीक है, वो आपको बताऊंगी, और कुछ एग्जाम्पल्स, छोटी सी अच्छी सी और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। देखो differential equations, देखो सबसे पहले differential equations होती क्या है, सिंपल वर्ड्स में बोलो ना तो जिस भी इक्वेशन में डिफरेंस डिफरेंशियल टर्म मतलब डिफरेंशिएशन इन्वॉल्व है। ठीक है, यहाँ पे देखो इस टर्म में डिफरेंशिएशन इन्वॉल्व है ना, तो ऐसी इक्वेशन क्या बोलोगे आप, डिफरेंशियल इक्वेशन बोलोगे। ठीक है, अब ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है ना, यहाँ पे मैं एक और चीज़ बता देती हूँ कि इस डिफरेंशियल इक्वेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हो, y dash plus five y equal to zero. ये डैश रिप्रेजेंट करता है कि अच्छा हमने एक बार यहाँ पे इसको डिफ्रेंशिएट किया है। अगर दो बार करते, ठीक है, अगर d square y over d x square कहीं पे होता और प्लस थ्री वाई कुछ ऐसा होता, तो इसको कैसे लिखते हैं आप, तो इसको वाई डबल डैश लिखते हैं। डबल डैश क्या रिप्रेजेंट करता है कि दो बार डिफरेंस डिफ्रेंशिएट कर रहे हो आप। ठीक है, मतलब सेकंड इसको दो बार आप डिफ्रेंशिएट करोगे। ठीक है, सिंपल सी बात, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो। ये दोनों नोटेशंस आपको मैंने बता दिया। अब इसकी जो डेफिनेशन है उस पे आते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात समझ आ गई, जिसमें डिफरेंशियल टर्म है, डिफरेंशिएशन वाली टर्म इन्वॉल्व है, वो डिफरेंशियल differential इक्वेशन है। Differential equation is an equation that relates one or more functions. ठीक है, वन और मोर, एक भी फंक्शन हो सकता है, बहुत सारे functions भी हो सकते हैं, एंड their derivatives, और उनके डेरिवेटिव्स को। ठीक है, ये सिंपल सी डेफिनेशन है, बट जो बुक्स वगैरह में हर जगह पे देखने को मिलती है वो भी आपको पता होना चाहिए। कहीं पे एमसीक्यू या कैसे भी पूछ लिया घुमा फिरा के, तो आपको वैसे भी पता होना चाहिए नॉलेज के लिए। An equation involving derivatives of dependent variable. अब ये देखो, ये भी बोल रहा है कि डेरिवेटिव्स इन्वॉल्व है, पर ये किस लैंग्वेज में बोल रहा है कि dependent variable with respect to independent variable. ठीक है, ऐसे डेरिवेटिव्स जो डिपेंडेंट वेरिएबल, जिसमें डिपेंडेंट वेरिएबल का with respect to independent variable differentiation किया हो। अच्छा, ये चीज़ें पहले क्लियर कर देते हैं माइंड में कि ये डिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल ये क्या चीज़ है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर जैसे d y over d x लिखते हो आप, तो यहाँ पर ये y क्या है, ये y कोई फंक्शन होगा, ठीक है, जिसकी आप डिफ्रेंसिएशन कर रहे हो, मतलब y मान लो थ्री एक्स का स्क्वायर है, ठीक है, इसकी आप डिफ्रेंसिएशन करते हो, फर्स्ट टाइम डिफ्रेंशिएट किया इसको, ये कुछ ऐसा आ गया, ठीक है, ओके। तो अब ये देखो यहाँ पर जो y है ये फंक्शन है, आप ये समझो बात को, ये कोई किसी चीज़ का फंक्शन है, ठीक है, ये x का फंक्शन है, ठीक है। अब वेरिएबल क्या है यहाँ पर इस केस में, यहाँ पर दो वेरिएबल्स आ रहे हैं, y भी वेरिएबल है, x भी वेरिएबल है, ठीक है। यहाँ पर x की वैल्यू आप वन रख दोगे तो y की वैल्यू वेरी करेगी ना, y की वैल्यू थ्री आ जाएगी। अगर x की वैल्यू टू रखोगे, ठीक है, टू रखोगे तो टू का स्क्वायर फोर, फोर थ्री ट्वेल्व आ जाएगी y की वैल्यू, ठीक है। तो मतलब y की भी कुछ वैल्यू आएगी, अलग अलग नंबर्स पे अलग अलग वैल्यू आएगी, x की भी अलग अलग नंबर्स पे अलग अलग वैल्यूज़ है, ठीक है। तो अब डिपेंडेंट कौन सा हुआ और इंडिपेंडेंट कौन सा? डिपेंडेंट हुआ जो किसी पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है, डिपेंडेंट जो कि किसी पे डिपेंड कर रहा है, जैसे यहाँ पर y, ठीक है। अब y डिपेंडेंट कैसे है, देखो y की खुद की कोई वैल्यू एज एज सच है नहीं, जैसे x में x आप बोल सकते हो कि हाँ x की वैल्यू वन पुट कर देंगे तो ये आएगा, ठीक है। यहाँ पर x की वैल्यू कुछ भी पुट करोगे तो उससे y की वैल्यू वेरी करेगी, तो यहाँ पर हम डिपेंडेंट वेरिएबल लिखते हैं, ठीक है, ऊपर जो न्यूमरेटर में लिखते हैं, ठीक है। Rate of change of y with respect to x, ऐसे ही तो मतलब होता है इसका। तो ये जो न्यूमरेटर में है ये डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, और ये जो x है ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है जो डिनोमिनेटर में होता है, ठीक है। इंडिपेंडेंट मतलब किसी पे डिपेंड नहीं करती इसकी वैल्यू, ये इंडिपेंडेंट होती है, आप इसमें कुछ कुछ भी मतलब अकॉर्डिंग टू सिचुएशंस रख सकते हो, मतलब वो ये दूसरे वेरिएबल पे डिपेंड नहीं करता इन द सेंस, ठीक है। तो समझ गए डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। इन शॉर्ट समझ लो कि जो न्यूमरेटर में होता है, ठीक है, वो है डिपेंडेंट, किस पे डिपेंड कर रहा है, एक्स पे। Rate of change of y निकाल रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है, एक्स तो इंडिपेंडेंट है पर y का रेट ऑफ चेंज निकाल रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। तो ये बात समझने वाली है कि डिपेंडेंट वेरिएबल जो न्यूमरेटर में है, इंडिपेंडेंट जो डिनोमिनेटर में है, और ऐसे फिजिकल इंटरप्रिटेशन से भी आपको बता दिया। अब एक और सिंपल, एक और एग्जांपल लेते हैं। देखो हाइट की बात करते थे हम कि differentiation rate of change of होता है, ठीक है, rate of change of height, ठीक है, किसी पर्सन की हाइट टाइम के साथ बढ़ती है, आपको पता है, ठीक है।
ठीक है। तो rate of change of height with respect to time हम निकाल सकते हैं, ठीक है। Rate of change of height with respect to time हम निकाल सकते हैं। अब ध्यान से समझना, बहुत मज़ेदार सा एग्जाम्पल है। अब हाइट, हाइट क्या है आपकी, टाइम पे डिपेंड कर रही है, टाइम के साथ बढ़ रही है यहाँ पे, ठीक है, टाइम के साथ बढ़ रही है, टाइम के साथ बढ़ रही है ना, मतलब टाइम पे हाइट डिपेंड कर रही है, ये डिपेंडेंट है ऑन टाइम। पर टाइम, टाइम क्या हाइट के साथ, हाइट के साथ घट बढ़ रहा है, मतलब कि अगर हाइट मान लो उतनी की उतनी है तो टाइम क्या रुका हुआ है? नो, टाइम तो फिर भी बढ़ रहा है, समझ रहे हो ना। तो हाँ, ये टाइम क्या है, टाइम है यहाँ पे इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो अब इससे अच्छा एग्जाम्पल आपको शायद ही कहीं मिले। तो ये है डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो यही कह रहा है कि equation involving the derivatives of dependent variable, derivative of dependent variable with respect to independent variable, dependent variable with respect to independent variable is known as differential equation. अब टाइप्स ऑफ differential इक्वेशन देखो, डिफरेंशियल इक्वेशन भी दो टाइप्स की है, एक ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, एक partial differential equation. Partial differential equation आपके सिलेबस में वैसे है नहीं, बट आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है कि जब आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हो ना, d y over d x, d y over d x, तो विद रिस्पेक्ट टू सिर्फ एक, एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है पूरी इक्वेशन में, ठीक है, एक के ही विद रिस्पेक्ट टू आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हो। मतलब इक्वेशन ऐसे चल रही है कि जो भी डिफरेंश डिफ्रेंसिएशन वाली टर्म है वहाँ पे आप with respect to one variable he differentiate कर रहे हो। लेकिन पार्शियल differential equations में क्या होता है, बहुत सारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं और उन सब के रिस्पेक्ट में अलग-अलग से आप कर सकते हो। यहाँ पे u है, यहाँ पे v है, तो देख रहे हो यहाँ पे अलग-अलग वेरिएबल्स है, यहाँ पे सिर्फ x है, ठीक है, ओके। तो अब order और डिग्री, ये जो मेन है यहीं से आपको आते हैं क्वेश्चंस। तो order and degree of differential, order क्या होता है डिफरेंशियल इक्वेशन का? It is the order of highest order derivative occurring in the differential equation. See, इसको ये जो order और डिग्री है ये आपको एग्जाम्पल से समझाती हूँ। देखो, d square y over d x square plus d y over d x, कुछ ऐसे टाइप की इक्वेशन आपको दी हुई है, ठीक है, ओके, ऐसी कोई इक्वेशन दी हुई है। अब इसमें आपको पूछा है कि इसकी order बताओ और इसकी डिग्री बताओ। तो आपने देखना है क्या कि सबसे ज़्यादा बार हमें कितनी बार डिफ्रेंशिएट करना है, मतलब वो क्वेश्चन पूछ रहा है कि आप बताओ कि आपने कितनी बार मैक्सिमम टाइम कितनी बार डिफरेंश डिफ्रेंशिएट किया। तो यहाँ पे तो एक ही बार डिफ्रेंसिएशन हो रही है, यहाँ पे दो बार डिफ्रेंसिएशन हो रही है। तो order क्या आया इस डिफरेंशियल इक्वेशन का, टू, ठीक है।
मतलब हाईएस्ट बार, जितनी बार डिफ्रेंसिएशन होगी, हाईएस्ट order, ठीक है। यहाँ पे देखो highest order derivative, highest order derivative का मतलब है कि मैक्सिमम इस वाली पूरी इक्वेशन को एनालाइज करो और मैक्सिमम बार किस किस टर्म में डिफ्रेंशिएट हो रहा है, ठीक है, और कितनी बार हो रहा है, ठीक है। इस टर्म में डिफ्रेंशिए डिफ्रेंसिएशन मैक्सिमम बार हो रहा है दो बार, ठीक है, तो इस पूरी इसका order आ गया टू, ठीक है। जैसे कोई एंटर हुआ टीचर आपकी क्लास में और उन्होंने पूछ लिया कि भाई क्लास का टॉपर कौन है, तो आप कैसे देखोगे, यहाँ पे देखो ये है टॉपर, यहाँ पर कितने मार्क्स कितने मार्क्स के साथ टॉपर है, तो देख लो यहाँ पे आपने देखना है कि नहीं कौन सी पोजीशन वाला टॉपर है, ठीक है, ये सेकंड या जो भी समझ लो, ये बहुत गंदा सा एग्जाम्पल था पर चलो ओके, टीचर वाला कोई बात नहीं। अब डिग्री, डिग्री क्या होती है? अब हाईएस्ट हमने डेरिवेटिव देख लिया, हमने एक का जवाब दे दिया कि भाई हाईएस्ट जो डिफ्रेंसिएशन बहुत ज़्यादा बार हमें करना पड़ रहा है वो दो बार ही करना पड़ रहा है, ठीक है। अब और डिग्री क्या होगी? डिग्री होगी वो जो हाईएस्ट बार डिफ्रेंसिएशन किया है ना उसकी पावर क्या है, ठीक है। ये अलग चीज़ है, ये तो order है, ठीक है। इसकी पावर जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर इसकी डिग्री, इस इसका order बताओ, इसका order क्या है? Order इसका टू है, लेकिन अगर मैं इसको ऐसे करके लिख दूँ तो तो इसका order टू ही है, ठीक है, order तो वही रहेगा, पर डिग्री देखो ये थर्ड डिग्री का है, डिग्री इसकी थ्री है, इस differential equation की थ्री है इसकी डिग्री। एक और एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। यहाँ पे d y over d x to the power four, ठीक है, plus y equal to zero. अब इसमें बताओ इसमें डिग्री क्या है और order कितना है। सबसे पहले देखते हैं order, ठीक है, सबसे पहले हम order में चलते हैं। Order, order कितना है इसका, देखो order, देखो order, order हाईएस्ट बार कितनी बार, यहाँ पे तो एक भी बार डिफ्रेंशिएट नहीं करना पड़ रहा है, यहाँ पे एक बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ रहा है, ठीक है, एक बार डिफ्रेंशिएशन करना है मैक्सिमम, ठीक है। और डिग्री, डिग्री हाईएस्ट वाले की देखी जाएगी, ठीक है, बाकियों को बाकियों को बिल्कुल भाव नहीं दिया जाएगा। हाईएस्ट वाले की डिग्री कितनी है, मतलब इसकी पावर कितनी है, फोर, तो डिग्री आ गई फोर, ठीक है, समझ गए। और अब डिग्री, डिग्री क्या हर इक्वेशन के लिए आप निकाल सकते हैं? नो, कई चीज़ों में अगर अगर आपके differential equation, अगर आपकी differential equation पॉलिनोमियल हो तभी आप उसकी डिग्री बता सकते हो, अदरवाइज आप उसकी डिग्री नहीं बता सकते।
इसका क्या मतलब है? जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल देखो, ये वाला एग्जाम्पल, यहाँ पर d square y over d x square है, कॉस वाई डैश है, ठीक है, कॉस के साथ टर्म है वाई डैश, मतलब कि cos d y by d x है ये, cos d y by d x. इसका मतलब क्या है कि ये पॉलिनोमियल तो बिल्कुल भी नहीं है, पॉलिनोमियल इक्वेशन ये नहीं है इन इट्स डेरिवेटिव्स, डेरिवेटिव्स में पॉलिनोमियल इक्वेशन होनी चाहिए, ठीक है। ये पॉलिनोमियल इक्वेशन नहीं है तो इसकी डिग्री भी आप नहीं बता सकते, इसकी degree is not defined. Okay, तो अब एक बार फिर से देखो, यहाँ पे ये पढ़ते हैं order कि it is the order of highest order derivative occurring in the differential equation, ठीक है। order क्या होता है? Highest order derivative. Degree क्या होती है? Degree of the differential equation is defined if it is a polynomial, ठीक है, ये हमने पढ़ लिया था कि पॉलिनोमियल होनी चाहिए in its derivative. And degree when defined of a differential equation is the highest power, ठीक है, हाईएस्ट पावर किसकी? हाईएस्ट order डेरिवेटिव की। अभी क्वेश्चंस करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से आ जाएगा, ये थ्योरी भी अपने आप समझ आ जाएगी, तो चिंता मत करो। अच्छा, शॉर्ट वर्ड्स में, शॉर्ट शॉर्ट में क्या है, डिफरेंशियल इक्वेशन क्या है? जो भी इक्वेशन वो, वो सब इक्वेशंस डिफरेंशियल इक्वेशन होती है जिसमें डेरिवेटिव्स हो, ठीक है, जिस इक्वेशन में डेरिवेटिव्स हो, ठीक है। order of differential equation क्या है? हाईएस्ट डेरिवेटिव का order, जो हाईएस्ट बार डिराइव हो रहा है, हाईएस्ट बार जिसको आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ रहा है। Degree of differential equation, अब इस हाईएस्ट की डेरिवेटिव की जितनी पावर है, ठीक है, वो है डिग्री। ओके डन। पहले आप order में चले, फिर आपने डिग्री ले ली। हम्म, अब ये एग्जाम्पल्स देखते हैं। D y over d x cos of x, ठीक है, तो यहाँ पर order कितना है? order देखो, order एक ही बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ रहा है ना, order वन है। डिग्री बताओ, डिग्री कितनी है? अब इस जिसका order देखते हैं उसी की डिग्री देखी जाती है, ठीक है, तो इसकी डिग्री वन है, इसकी हाईएस्ट पावर कितनी है? वन है। order देखो, यहाँ पर order कितना है, ठीक है, order order यहाँ पे टू है, क्यों? क्योंकि हाईएस्ट बार डिफ्रेंशिएट कहाँ पे करना पड़ रहा है, इसमें, यहाँ पे तो एक बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ रहा है, यहाँ पे दो बार, तो order है टू। डिग्री, डिग्री कितनी है?
डिग्री अब हाईएस्ट वाले डिफरेंश जिसको हाईएस्ट बार डिफरेंशिएट करना पड़ रहा है उसकी पावर थ्री है, तो डिग्री थ्री है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर order कितना है, यहाँ पे एक बार डिफरेंशिएट करना पड़ रहा है, यहाँ पे दो बार, ठीक है, d square y over d x square है, तो order टू है। डिग्री, डिग्री कितनी है, डिग्री वन है, इसकी हाईएस्ट पावर कित, इसकी पावर कितनी है, हाईएस्ट order डेरिवेटिव की वन, ठीक है। नहीं वन क्यों आएगी, डिग्री वन क्यों आएगी, यहाँ पे देखो, यहाँ पे y प्राइम है वो भी कॉस के साथ, डिग्री इसकी नॉट डिफाइंड है, ठीक है, नॉट डिफाइंड है इसकी डिग्री, ओके, क्योंकि ये जो ये पॉलिनोमियल इक्वेशन तो है ही नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले आपने डिग्री के लिए देखना है कि ये पॉलिनोमियल है कि नहीं। ये भी पॉलिनोमियल थी डेरिवेटिव्स में, in its derivatives it should be polynomial. और ये देखो ये भी पॉलिनोमियल, अब यहाँ पे बोलोगे कि कॉस एक्स है, यहाँ पे सिंपल कॉस एक्स है ना, कॉस एक्स सिंपल है, यहाँ पे देखो कॉस वाई डैश है, डेरिवेटिव है यहाँ पे इन्वॉल्व, ठीक है। अब क्वेश्चंस करते हैं। सो, इस वीडियो में इतना ही करते हैं, क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, एक्सरसाइज 9.1 के सारे के सारे क्वेश्चंस, ठीक है। बहुत छोटी सी वीडियो होगी, लाइक इस वीडियो को ज़रूर करना, सारी वीडियोस को लाइक कर दिया करो यार, शेयर करना ज़रूर अपने दोस्तों के साथ ग्रुप्स में, और सब्सक्राइब करना चैनल को। Bye bye.